अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें सोना डिपार्ट्मेंट स्टोर बंबई के हम शुकर गुजार हैं जिन्होंने अपने स्टोर में इस फिल्म की शूटिंग करने की इजाज़त दी लेकिन इस कहानी के तमाम करदार फर्जी हैं और सोना स्टोर के मैनेजमेंट से किसी भी करदार का कोई तालुक नहीं सोना कि नहीं जारे हूं यह बस यह मूठी है रखरीवेक तो लेकिन लगेज यह क्या है अगर रंगून के पिक्चर पोस्कार्ट से क्या मिस्टर मर्मा अब यहीं पुलीस से खबर आई है कि उस आदमी का ध्यान रखो जिसके हाथ में निल्म के मूठी हो और रंगून के प मैंप घड़ून के तो tlicht को पुली टेम पुली यह पुली यहँए निल्etted को centimeter इंधून के पुली यह पुली है soften ह Negro, ही यजफ ही यजफ पुलिस खामकम उससे छीन रहना जाती है अब थोड़ी दर के लिए ने छोपा लीजिए मैं बात में ले लोगा आपने अब भी किसी आदमी कुछ यहां से भागते हो देखा आदमी? नहीं इन जोपरों की चलाशी लो की बात में लोपड़ी है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है करने के जिर्द क्या है? डॉक्टर ने पार करने को मना किया था ना? ये डॉक्टर लोग तो योही दराश रहते हैं, मुझे कुछ नहीं हुआ काम बना बीटी? नहीं माँ तो तो योही दिख करती रहती ये काम क्या बुरा है बीटी? दो वक्की रोठी तो मिल जाती है अगर टोक्रिया ही बलानी थी तो मुझे पढ़ाया क्यों था? बिम्राद महलत क्यों की थी? ना में पढ़ती है, ना तुम बिमार होती है पग्ली, ऐसा नहीं सूचते अगर तेरे बाबुजी होते, तो क्या तुझे न पढ़ाते? मैं तुझे पढ़ाती कि और कौन सा सुख लिया है मैंने तुझे? ना अच्छा पहनाया, ना अच्छा खिलाया मगर तेरे बाबुजी होते है, तो आज हमारी यहालत ना हो मा, मुझे माफ कर देना बेटी ऐसा न कहो मा, मेरे जिसम का रूम रूम तेरा शुकर गजार है मेरे हर सांस पे तेरा इहसान है मगर मैं तेरे लिए कुछ भी न कर पाई मा मा, कुछ भी नहीं, तुमें ये चिम्ताना करे मैं बिलकुल ठीक हो, बीटी, बिलकुल ठीक हो जा, जा ठीक हो दें जीता, ये तुमारी चिठी दाक्या गलती से हमारी खोली में छोड़ गया था कैसी तबियत है मा जी? ठीक हो, बीटी इंट्रव्यू के लिए बुलाया है, भगवान करे तुझे नौकरी मिल जाए, मा, मा, अगर मुझे नौकरी मिल गई, तो मैं तेरे लिए इंजेक्शन्स, दवाईयां सब खरीद लाऊंगी, तुझे मिंटों में अच्छा कर लूगी, और फिर, फिर तुझे कभी टोकरिया नहीं बनानी पडेंगे, कभी कोई काम नहीं करना पडेगा, मेरे अची पीटी, फिर थी बेल्टिफुल, बेल्टिफुल, आपकी टाइपिल्ट कुपसुरत है, और कुपसुरत चीजन मुझे परस पसंद है जांग में भी दाख होता है लेकिन आपकी टायटिंग में तो कोई मिस्केक नहीं है और अगर सवाफ हो भी तो क्या हुआ एक अच्छे सेक्टरी के लिए अच्छी परसुरिटी का होना अच्छा मिजाज होना अच्छा तभी सोना बुस जरूरी है बागी चक्कर तो यह चक् कोईना रिली फंड का च्यारिटी बॉल आज है ना यह सर यह चक चीफ मिनिस्टर को मैं खुद दूँ यह क्या यह पूंच हजार काहिंगे अनपड नो पढ़ाने के लिए ओ नो नो अभी पिछले साली तो मैंने इने चंदा दिया है अनपड़ों को ज्यादा तादिने से म का जल्सा है वहां आपको सवापती का एड्रस पढ़ना है एड्रस यार किया तुमने यह सर्स मैं दिला देती है यह और्पनेश का फंक्शन किससे आ गया अभी अभी तो मैंने ने चंदा दिया है कुछ दिनी तो हुए जी नहीं वह लास्टी अच्छा आप यहां हर साल द सब्सक्राइब कर दो हुए जी तुम्हें पहले चार सो रुपय महिना में लेगा तुम मेरी सेक्रिटरी की एसिस्टेंट होगी लेकिन एक बात याद रखो इमानदारी और वफादारी हमारे फर्म का रसूल है और यही तवक्व मुझे तुमसे है मैं आपको शिकाइट का अफिक तुम्हारे नहीं तोगी। वरी जा सकती है। कल से तो खासी रुपती है नहीं, सारी रात नहीं सो सकी, मिक्सचर पीथी? जी, एक खुराफ बाकी है खत्मोने पर और ले आईए अच्छा माजी, मैं चलू जरा इधर आईए कले ने हस्पिताल ले जाना पड़ेगा हस्पिताल? क्यों क्या बात है? पहने घबराने की कोई बात नहीं एक्स्रे लेना पड़ेगा एक्स्रे? हाँ, यह बहुत जरूरी है मैं डॉक्टर मेटा के नाम चिछी लिख दूगा अच्छा है अच्छा मैं चलता हूँ रिता, रिता क्या मुझे अस्पिताल जाना पड़ेगा? एक्स्रे के लिए भी तो आंकों से ओजर हो जाएगी अभी विचारी की नहीं नहीं नाउप करी लगी है तू दिल छोटा न कर्मा, सब ठीक हो जाएगा सर येस मैं कहना चाहती थी मेरे मतलब है मेरी माँ बिमार है, बहुत बिमार है ओ अगर आप मुझे थोड़ा आद्वांस दे सके मिस्स्रीटर हमारे फर्म के रूल्स और रेगूलेशन भहुत स्टिक्ट है हर महिने की पहली तारिह तुम्हारी तंखा तुम्हारे टेबल पर पहुंच जाएगी पर, no advance सर, बाचपल का फून राज, कहां हो तुम बेटा मैंने तुम्हे कई बार कहा है कि मुझे तुम्हारा घर से बाहर रहना बिल्कुल बसन नहीं दो रादों से तुम घर वापत नहीं आए कहां हो तुम्हारे लोट से बोल रहा हूँ निसार मर्चंट की यहांते डैड डैड मैं जर अउजन में फस गया हूँ डैड लग साथ नहीं दे रही है लगातार हारता दला जा रहा हूँ अब आपी बताईए ताश में हारे हुए पैसे दिये बगर घर कैसे आ सकता हूँ और डैड सुचिये लोग क्या कहेंगे सेट सोहनलाल का बेटा वैसे तो बहुत नाम रोशन कर रहा है अपने बाप का अभी पिछले हफते ही 25 अदा रुपय हार चुके हो रेस में और आज पाश में मैं पुछता हूँ ऐसे कैसे चलेगा I'm sorry dad कितने रुपय चाहिए बारह हजार Dad मैं आपको बहुत तुक पहुचाता हूँ न Oh come on, पगला कहीं का मुझे तुमसे केंटे दुफ पहुचेगा बेटा Thank you dad, you are a darling Okay, okay Miss Pereira ये चेक कैस्करा कर आज को पैसे बिजवा दो लेकिन बैस बन पुचुका से Hmm कोई बात नहीं मैं मैंनेजर को फुंग किया देता हूँ राज को रुपय मिल जाने चाहें वरना वाज दी घर वापस नहीं आएगा लो सोड़े के बगर विस्की ऐसी लागे सेड़ जी जैसे बिना टस्मे के बूट और बिना टाई के सूट विस्की साली पानी में पियो तो अपन को ऐसा लगे जैसे बिल के साथ कोई 7% सेड़ टैस जोड़ दिया हूँ हमें तो जानो सेड़ जी आजकर धंदों में धरों क्या छे कमाई तो नाम की होवे है खाली इधर उधर से जो बचा लो बचा सेड़ जी आप बिलकुल ठीक हैते हो बिना इन चक्रों के दुनिया कर चक्र चले नहीं सकता है आप तो जानते हैं सेड़ जी मेरी फर्म का असूल क्वालिटी है बीस लाके ओडर पे चाल दा का माल ही क्यों नशल सप्लाई करूँ लेकिन जो माल देता हूं क्वालिटी का देता हूं जानूसू सेड़ जानूसू अपन भी धन्दा चाहे कम करूँ पन करता हूं तो टौक क्वालिटी का हाँ अपन को धन्दे में खोट गर्मियों में कोट और बिना लिपिस्टिक होट बिलकुल पसंदेग छे मुंशी जी तमें तो जानो इस बार मेरी सक्रेटरी मेरे संग नहीं आई तमें कल एक बार कोई स्टेनो तो दो एक घंडे के लिए भेज़ दो जरूरी काम छे सेट मुलीधर जी आपके प्राइवेट काम की फिकर आपसे जादा आमको है जबड़ाईये नहीं आई इसी स्टेनो भेज़ दूगा कि उसकी स्पीड आप पकरनी पाएंगे यहाँ कोई नहीं पकड़ेगा अबर सलेट को कोई नहीं पकड़ेगा चाहे पवंद उत हो चाहे त्वरी नहीं आगे तूँ आपके तुम आफिस आने वाले थे तैड मैं तो प्रकुल फूल गया मैं कल सुबाद के साथ चलूँगा अचा मैं ज़रा ठेरो ठेरो इन से मिलो इनका हमारे फर्म के साथ बहुत सा कारोबार है सेट मुर्ली धर ये मेरा बेटा राज अचा डैट मुझे ज़रा उपर जाके मैं स्टडी करूँगा ये सेट मुर्ली धर हमारे बड़े इंपरानिक राख हैं सूरग की नहाई की मालदार असामी हैं होटल शिराज में ठेरे हैं नमलों क्या हो जाए अपके वो अपने सेक्टरी को नहीं लाए ए तुम यह करना रहे था शाम को साथ बज़े तुम नहीं के साथ रहें लेकिन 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 कुछ नहीं मैं तुम से कहे देता हूं कि तुम्हारे लिए यह गोल लंगा पर चुमिलती हैं नहाए तुस सुनहरी मौका है अगर तुमने सेट जी को खुश कर लिया तुम्हें ऐसा चक्कर जलांगा कि इसी महीने तुम्हारे इंतराक्ती हो जाएगी लेकि मुझे करना क्या होगा लो यदि यह मुझे बतलाना होगा कि एक सेट्री को क्या करना चाहिए यू आर इंतलीजन गार मुझे पूरा पूरा यकीन है कि तुम सेट जी को किसी भी तरागी शिकायत का मौका नहीं दोगी अलशन देटा बादी तोट कॉप हुप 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 कम एं बुटेटी सोहलला के पसंद था तो जवाब नहीं बड़ी देर से इमतिजार करूशू तभी बसे जाओ बसे जाओ क्याल होगे विस्की, बियर, जीन मैं डिकेशन लेनी आई हुप हुप डिकेशन के लिए तो सारी रात पड़ी लिछे इतनी भी जल्दी क्या है डिकेशन की लो मैं नहीं पेटी नहीं पेटी कोई बात नहीं अपन ही पी लेते हैं दूसरे की माल अजम कर लेने की अपन सारी के आदत पड़ी लिछे सेजच जी हाँ, बोला मेरी मा भी आ रहे मैं घर जल्दी जाना जाते हूं अभी तो आई हो मेरी रात की रानी अभी अभी तो आई हो आप तो मुझे खलत समझाए मैं सेजच सवाहलाण के सेक्रेटर जीता हूं जानू चू जानू चू आज रात मने तुम सुंदर लाग उच्छू, आओ, आओ, मुर्ली धर के पास आओ, मुर्ली धर के निकट, निकट आओ मैं तुमारा मुह भी नहीं देखना चाहता, तुमारी इस पेरूदा हरका से हमारी कमपनी को जितना नफ़ान पहुंचा है, शयाथ तुमे उसका अंदाजा नहीं का, मैंने तुमें मुझी भेज़त ही करो, चाट आओ अरब के मुपे बेहज़त करने की कोशिश मैंने नहीं की सेट जी, मुझे तो बताते हुए भी शरम आती है, तुम हमारे कमझी के शाबिल नहीं, जो उपना इधार चुपता करो, इतना अन्याय न करो सेट जी, मैं बेकुसूर हूँ, बेगुनाह हूँ, असली गुनायगार तो सेट मुरल जिसने मेरी एज़त पे हमला करना चाहा, मैंने वही किया जो एक शरीफ लड़की को करना चाहिए था, चारां रदात का मान लेने वाल है, बतमाच है, अब तुम शरीफ हो, यो आटिसमें, गयाँ, आपे वाल ही करेंगे, अभी तो मैंने काम शुरू किया है, अभी मुझे इसने का शुरू करेंगे, आइह नीं हमने काना तो मैंने मुझे। पांगे, ये नई लड़की धंकी देकर गई है, कि हमारे खलाफ यूनियन में रपोर्ट करेगी हूं, दराशार लगना, फिकर मत कीजे सेर जी, मैं बोई चक्ता चलाता हूं, एफ लीशिए, सेर जी, आजकर हमारे स्टोर में चोरियां बहुत होने लग गई है, अगर किसी को चोरी के अज़ाम में धर लिया जाए, तो सार दो सार के जुट्टी हो जाए उसकी, लेकिन जरा दिखान, गवारिया नहीं, साब भी मर जाएगा, लाठी भी नहीं पिल जाएगा, अच्छा मा, गल ले दो, अरे, यह तो खत्म हो गए, कोई बाद है, मैं शाम को अर लेती हाओंगे, गोलियों के कोई ज़रत नहीं बेटी, अब मैं ठीक हो गई हाओंगे, जीचा मानेट्चा, आग लगे इस नोई बेमाई को, पीच्छा ही नहीं छोड़ती, अन्ली सी जान पर बोजा पनी बैटी, भगवार मुझे उठाता भी तो नहीं, फिकर मत कर मा, तुझ जल्दी अच्छी हो जाएगी, मैं दवाई के लिए मेरा से पैसे ले जाती हूँ, तंखा मिलते हैं उसे लोटा दूगी, अच्छा मा, मैं जाओ, अबीटी, तुजा तुझे तेर हो जाएगी, वारिज हो रही है, परसादी लेकर जाना, अच्छा, अरे बैज जल्दी करो, लगते आज फिर मुझे देर होने वाली है, बस हो गया, लो और रैशन के लिए पैसे देते जाओ, आज आखरी दिन है और घर में चावल बिलकुल नहीं है, ये लो दस रुपए, इसी में गुजारा कर लो, मेरा जीदी, हाँ रीता, काम पर जा रही है, तो फिकर ना कर, मैं मा को दवाई दे दूगी, मगर जीदी, गोलिया खत्म हो गई है, और, ले, शाम को आते हुए दवाई ले आया, तुम सच में देवी हो दीदी, तंखा मिलते ही तुम्हारा कर्स चुका दूगी, कर्स की चिंता ना कर, तु नहीं जानती, जब मैं बंबई आई थी, तो मेरी हालत भी बिलकुल तेरे जैसी ही थी, मुझे याद है, जब मैं बीमार थी, तो मिल पास दवाई के लिए भी पैसे नहीं होते थे, अब जब मैं तुझे कर्स देती हूँ, तो समझती हूँ अपने आपको कर्स देती हूँ, उसी मीरा को, जिसका नाम किसमत ने आज रिता रख दिया है, सच कहती हो दीदी, हम गरीबों के नाम बदलते रहते हैं, किसमत नहीं बदलती है। कर्स देती है। यह क्या है? चेकिंग, कैसे चेकिंग? कुछ चोड़ी हो गया होता, भला पूछो, जो चोड़ी करेगा हो, कैसे चीज अपने पास रख लेगा? फूल, लेट्स को फर चेकिंग पर्स, नहीं है, ये रेन कुछ किसका है, मेरा आहा, चला दियाना चक्तर, चोड़ी करते हो शरम नहीं तुम्हें, मैंने कोई चोड़ी नहीं की तो क्या ये हार उड़कर तुम्हारी जेब में आ गया, इंस्पेक्टर साथ, मेरे खाल में इसे पुलीस स्टेशन नहीं आईए मैंने कोई चोड़ी नहीं की, इस हार के बारे में मैं कुछ नहीं जानती क्या बात है वांके, सेड़ जी, इस लड़की नहीं हार चुराया है, और पकड़ी गई बहुत बरी बात करें ये, नहीं सेड़ जी, मुझे कुछ नहीं मालूँ, मैंने यहार देखा तक नहीं था इंस्पेक्टर इसे पुलीस स्टेशन ले जो नहीं सेड़ जी, मुझे पुलीस के हवाले मत कीजिए, आप चाहेंगे तुम्हें नौकरे छोड़ दूँ नहीं मैं जरीब जरूर हूँ सेड़ जोर नहीं, भगवान के सोगन मैंने चोरी नहीं की सेड़ जी, सेड़ जी, सेड़ जी ऐसा मत कीजिए, मेरी मा बिमार है, अकेली है मैं जेल चली गई तो मेरी मा मर जाएगी, मेरी मा मर जाएगी मैंने कोई चोरी नहीं की, कोई चोरी नहीं की मैं बेकसूर हूँ सेड़ जी, बेकसूर हूँ अधिता देवी तुम्हे चोडी करने के जर्म में पांच सो रुपए जुर्माना और च्छे मेहीने कैद की सदा दी जाती है जुर्माना आदा नकरने की सूरत में पैद की मियाद एक साल होगी तुमने दर्खास किया है कि तुम सेश सोहनलाल से मिलना चाहती हो अदालत तुम्हे जेल जाने से पहले पुलिस की हिरासत में मिलने की इजादत देती है येस सार पुलिस इंस्पेक्टर मिलना चाहती है इंस्पेक्टर? येस सार भी से जी इसे नॉटिस बोर्ट में लगा दो, ताके दूसरों को सवर्ख में दे यहां मैं से रियर रूम और केंटीन में लगवा देता हूं ताके स्टाफ को मालू हो जाए कि चोरी के जुर्म में अरीता को एक साली खायद हो गई यह तुम? जेल जाने से पहले आपका शुक्रियादा करता हूँ आपके वफदारी और इमांदारी के सुरू का मज़ब मुझाची वरना मुझे जेल न जाना परता हूँ आप लोग खुश हो रहे होंगी कि आपकी साज़िश काम्याब हो गई है लेकिन दिन ही दिन में आप चानते हैं में बेकुसूर हो मुझे देल भेट कराके गुलाव किया है आपके जमीर आपा क्या अद्री हो इस्पेक्टर चोँए चार ही होंसे तुनलाल एक साल की निजे जा जारी ही हो लेकिन बार्मीने सारी जिंदगी नहीं होती है एक सार तक आप मुझे भूच जाए है लेकिन इस सार का एक फ़िर्ट मुझे याद रहेगा और धर्मार की सागन मैं आप से एक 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 नर्डिटी में न तरो जारूँए एक सा बजा बातूगी आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई झाल कर दो कर दो कर दो कर दो रख़ है। अच्छे सुलूक की वज़े से तुम्हें पंदा दिन पहले रिहा किया रहा है थेंकियु सार और हाँ, तुम्हारे घर चे कोई आया था कहे रहा था, तुम्हारी मा बहुत सक्थ बीमार है मा हाँ जल्सुपन साप, रिटा नम के लड़की रहा होने वाली थी हाँ, आज ही रहा हो गई आज ही रहा हो गई? आज ही रहा हो गई? यहाँ, आभी भी गई तुम्हा्ग जल्सुपन हुआ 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 है मा को तेरे इंसाफ पे बहुत विश्वास था बहुत शद्धा थी तेरे लिए तुने सारी जिन्दगी उसे कोई सुख नहीं दिया वो फिर भी तेरी पूजा करती रही आज उस विश्वास उस रध्धा को मैं जलाए हूँ आज वो रीता मर गई है जो अपनी बेगुनाही थाबित करने के लिए दुनिया के आगे रोई थी चिलाई थी तुम्हारी नाम का वास्ता दिया था आज दूसरी रीता ने जनम लिया है जो इस वरेभी दुनिया का आप मुकाबला करेगी आज के बाद मुझे तेरी जरूरत नहीं मैं इस दुनिया से अकेली लड़ूँगी अकेली बदला लूँगी बदला लेना इतना असान नहीं दुनिया बहुत बड़ी है इसके टेडे मेरे रास्तों में आकेला इनसान तो यूही गुम हो जाए आप कौन है शायद तुम्हें याद नहीं आज से एक साल पहले की बात है तुमने मुझे पुलिस से बचाय था सुंसान गली अंधेरी रात पुलिस मेरा पीछा कर रही थी हाँ और मैंने उन्हें गलत रास्ता बताय था हाँ तुम्हारा ये ऐसान मैं जंदेगी बर नहीं बोलूँगा मैंने तुम्हें बहुत ढूना मगर तुम नहीं मिली पाद में ये मालुम हुआ जाल ने एक साल के लिए मुझे जेल भीजा उसने मेरी मा की जान ले ली मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी चाहे मुझे फासी क्यों न लग जाए नहीं रिचा कानून से खेलना तुम्हारा काम नहीं मैं चाहताओ, कि सोहनला अपने ही जाल में खुद भचाए मैं चाहताओ, कि वजिन्दा रहे और जिनदीजे उसे छीनली जाए वह सांस ले लेकिन उसकी हर सांस में आ हो को रोये, चलाये, तलिपे लेकिन उसे तसलिद देने वाला कोई नहीं मगर आप तुमारी तरह मुझे भी उसने ध्दूखा दिया है और तुमारी तरह मैं भी उससो बढ़ा लाना चाहता हूँ लेकिन रेटा तुम मेरे बेटी की तरह हो मुझ पर विश्वास करो आज हम दौनों के एक दूसरे के मदद की जरूरत है मैं आप्ते मदद कैसे कर सकती हूँ कर सकती हो रिटा याद है पुलिस से भागत वक्त मैंने तुम एक चीज दे थी समभाल कर रखने के लिए वो तो पिक्चर पोस कार्ड थी हाँ उनी पिक्चर पोस कार्ड कहा है कहा रखे थे मैंने शायद इसमें हो यह हाँ यही है अब तक मैं इसे के लिए परिशान था जानती हो रिटा बुज़ूर कहते हैं कि दोस्ती और दुश्मनी बराबर वालों में होनी चाहिए अब तक हमारे और सोहनलाल के दर्मियान एक उची और मुझबूत दिवार थी और पुथी इतालत लेकिन अब वो दिवार नहीं रहेगी यह देखा इन हीरो को मैंने अपनी जान की बाजी लगा कर समगल किया था अगर सोहन पुलिस को खबर कर दी थी इत्तफाक से कर तुम नहीं मिल जाती तो यह इंतकाम के आग सिर्फ हम दोनों को जलाती रहती सोहन को इसके आँस तक नहीं पहुचती है लेकिन अब अब ये शिर्फ हमारी मंदिल के रह में कामयाभी के निशान बन जाएंगे आए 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 सिर्जी बंबल के इस नए कैसीनों ने पहरस की राथ को चकतर में डाल जाए कि पहर्प्त झाएंगे कि कैसीनों एजप्शना सेड़ जी इंद्र का खाड़ा है इसी लिए यहां हर चीज का डबल भाड़ा है आईए आईए सेड़ जी यहां की हाथ सफ़ाई के चक्र में फस गए तो बस फिर कबाड़ा ही कबाड़ा है अच्छा तो यह भी आप अच्छा तो यह भी आप अच्छा तो यह भी आप पहुंचे क्या देख्रों रिटा अंकल हमारा कसीनो सच मुझे एक खुबसूरत जाल है यहां शिकार खुद वखुद अपनी मर्जी से आपहसता है क्वाना है क्वान दवल शोच कि जहां जाचाश जूलीज्स कर दो कि अ कि अ का सपक न के अ des'll ब कर दो हुआ हे य क्लेर look य से पहां जी को ब का स्थे 190borg हाजी एक मान दो हजार मिलते हैं ये छेट कर्फों तो नासों ताहराख से लिए चल के कॉंतर ले लिए आई जाई जाई आई जाई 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 आहा हाशने की माच्टर वांके लाल जी बहुत दिन हुए याद नहीं किया आरे तुम जैसे हमर मन्नव को मामूली का जोड़ी का आजाएगा जब जरूर पड़े तुम्हें चला देना चक्कर आओ आरे सेर जी सेर जी का हो आओ आई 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 वी प्रिजेंट यू वी वी ब्रेटेस्ट मेंशिश्य दिख्रेट पाच्छाव अजार कि फ्रीजेंट्लमेंट अब आपको एक ऐसा अजूबा दिखाया जाएगा इसे आपने ना देखा होगा ना सुना होगा ना पड़ा होगा एक तेज तलवार की नोक पर एक कुमल खुबसूरत लड़की जदू के जोर से सुलाती जाएगी मेरी यापमेट, मेरी यापमेट तें तुम सोह्रें तुम सोह्रें तुमस्योरे विल्म किसी ती यावच उना एगरेत शबाप, शबाप, वाफ ते साथ झाल ही जाश पसलोग का शाल जो जाब जाश जाश यजया Нवच and ideas इंश एपक जया एपक जया श्रहर भी कर दो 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 यहां तो एक के पचास के बढ़ने अजाल नुट गए अजाल कर दो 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 बेमनोस मुझे सखत नफरत है कर दो कर दो काजूल याओ याओ कर दो कर दो आजाने जाँ आ मेरा ये हुसन जवाँ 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जानिम को आजाना आ जाने जवाँ आ मेरा ये हुसन जवाँ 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जानिम को आजाना आ जवाँ जाने जवाँ आख से मस्ती तपके है तपके है तो देखे ना दिल का सागर छलके है छलके है तो समझे ना क्यों तरपाए तो क्यों तरसाए ओ जालिम आ जाना आ जाने जाना आ मेरा ये खुसन जवा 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जालिम आ जाना आ जाने जान क्यों तरसाए फे यजाना आ जान आई पोगल्ग आ जानना आ जानना आ हाँ आ जाना आ जान आ जानना जानना दूर से कितनी आई हो आई हो तुझा नेला प्यार का तुम्पा लाई हो लाई हो तुमा नेला अब दर्द से तु क्यों ठुकराए ओ जालिम का जाना आ जाने जाना आ मेरा ये हुसन जवा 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 तेरे लिए ख्यास लगाए ओ जालिम का जाना आ जाने जाना का जूँई का lei जाना का जूँई का जूँऑ पला जुए का जूँए क्कित हूँजव़ झाल झाल अच्छा तो यह है वर सेजे इसे काट लो तुम मज़ा आजाए ज़र देखो सारे पाप की दौलत किस तरह आपने शरीब में भरा चला रहा है इसका खेल भाजे केवा दो खेलो अच्छाए तो खेलने की हर चीज खेलो छो पन अगर पार्टना तुमारे जेबे सुन्दर होए तो सोलो खेलू छुँ खाली तुम खाली हम मन्जुर मन्जुर काट खेलू तो छुँ पन तुमारे फिर जीती नाहे सकू वो क्यो हुँ ताशकम तुमेर ज्यादा देखुँ अहाँ हाँ क्लोजिंग थाइम थी आपने तुमेरा सब कुछ लूट लिया सेची एक खेल और खेले मगर आप नहीं खेल सबते कसीनो तो बंद हो रहा है कसीनो बंद हो रहा है तो क्या अपने दृल का क्मरा को खुला चे जिदनी का चांस देंगे ना तू चलो अपने होटल बाच लो होटल में? अकेली? ना बबा ना, मेरा तो दिल धालकता है दिल तो साला अपन कावी धालके छे अपन तो रमी खेलंग ना सिरफ रमी ना, देखो सेट जी, I'm a good girl हूँ भी तो अच्छा शूँ Don't be naughty सेट जी सेट जी नहीं, मुरली धर, खाली मुरली मुरली? कैसी सुरीली आवाज है मुरली क्या ऐसी खुश्बों तो हमारे रेशम के गोडाओं से आवे चे I told you, सेटी, मैं तो सिरफ रमी के लिए आई अरे मैं भी तो ही कहूं सू मेरा मकमल के खान अच्छा, ये रमी हमेश नहीं हो सकती हमेश? हाँ सूरत जाकर रमी तो क्या, रमी वाली को भी भूल जाओ के छी, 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 ऐसी सूरत, सूरत में कहा बंबई तो स्वर के लागे थे, बंबई आऊ सू, रोऊ सू, जाऊ सू मेरी जान, तुम क्लब से चार-छे दिन की छुटी लेकर, मेरे पास नहीं आ सकती हर घड़ी तेरे इंतचार में, मुर्ली धर बंसी धर मैं साथ अगस्त को बंबई पहुँच रहा हूँ, अपनी रिबेका के पास सिर्फ तेरा मुर्ली वकिल सहब, आपके सेट इन खतों में, मुर्ली धर बंसी धर से मुर्ली धर हुए और आप सिर्फ मुर्ली होकर रहे गए यानि जो जो इश्क बढ़ता जाता है, आशिक का नाम खड़ता जाता है ये इश्क भी क्या-क्या रंग दिखाता है मगर सुनिये तो सुनने लाइट तो आपके प्लाइंट सेट मुर्ली धर के ये सब खत हैं बड़े मंझे हुए आशिक मालुम होते हैं बस एक आखरी खाता और सुन लीजे मेरी अपनी रबेका तुम बंबई छोड़कर कोवेत जाना चाहती हो क्योंकि तुम्हे वहाँ ज्यादा पगार मिलेगी नहीं नहीं मैं तुमको कवेत नहीं जाने दूँगा तुमको कब भी नहीं जाने दूँगा अब तुम जीवन भर मेरे संग रहोगी हमेश के लिए मेरी अपनी और इस पर भी आख कहते हैं कि सेट मुर्ली धर ने इसे शादी करने का कोई वादा नहीं किया तो क्या आप मेरे क्लाइंट सेट मुर्ली धर के खिलाफ कोट में दावा करेंगी जी नहीं हम उने फुला के हार पहनाएंगे आप धंकी दे कर अपनी बात मुर्णा चाहती है धंकी नहीं वकील सहाब केस कल कोट में जा रहा है आपको शायद मालूम नहो ये ब्लैक मेल है मिस लीटा अगर ये ब्लैक मेल है तो आपको पुलीस के पास जाना चाहिए आप अच्छी तरह जानती है के सेट मुर्ली तरह एलेक्शन लग रहा है इस किसम की पुब्लीसिटी ये उससे काफी नुक्सान पहुं सकता पुलीस इसे राज भी तो रख सकती है वो रहा टेलिफून नमबर वन जिरो जिरो मिस रिबेका आप अच्छी तरह जानती है किसे जी ने आपसे शादी का बादा नहीं किया बादा? वो तो शादी की पकी तारिक बताने वाले थे क्या उनोंने लिखकर दिया था क्या आपसे शादी करेंगे? यह सप्रेम बत्र मेरे होने वाली पती सेट मुर्ली धर्ने लिखे है हो शूइट, हो रूमेंचिक आप शेकिन के साथ कह सकते हैं कि सेट जी ने आपसे शादी का बादा किया था मैं कसम खाकर कहते हूँ मेरा मुडली मुझ से जूट नहीं बोलता He's so nice, so cute सुना आपने, ये अदालत में कसम खाकर कहेगी मैं भरी अदालत में मुडली का हाथ पकर लूँगी मैं ये मामला निक्टाने आया हैं, आप लोग को क्या चाहिए मुझे फिरा मुडली चाहिए और अगर वो ना मिल सके, तो जैसे हमने आप से पहले ही कहा शादी का वादा तोड़ने की कीमएट बीस हजार रुपे ठीक है मिस रीटा, आप जीती ही, और ये लिजी बीस हजार रुपे आप अप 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 ऐसे नहीं, इसके लिए आपको हमारे वकील से मिलना पड़ेगा इस लंबे जंजट की क्या जूरत है, पैसा लोग ख़त देओ और ब्लैक मेल के जुर्ब में साथ साल जेल जाओ नो थैंक यू मैं तो कहता हूँ कि आपस की बाद आपस में निपट जा तो अच्छा है नहीं चुन्नी भाई, कानून की बाद कानून से निपटे तो अच्छा है आप कल शाम के चार बजे हमारे वकील Mr. Dhirubai Patel के आफिस में मिलिए ठीक है वकील साब आप अपने निशानी वाले नोट तो भूली गए कमाल है रीटा तुम्हें कैसे मालम हो गया कि वो नोटों पर कुछ निशान लगे हुए थे एक साल जेल में रहकर बहुत कुछ सीखिया है रेबेका अब मुझे पता है कि ब्लैक मेल क्या है और कानून क्या जो जीस कानून से हासल हो सके उसे ब्लैक मेल जैसे खतरनाक तरीके से हासल करने का फाइदा एकसलेंट एकसलेंट वाकई तुम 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 बदल गई हो अब वो तीन साल पहले वाले रीटा नहीं नहीं राजपाल जैसे लड़के का दिल वही लड़की जीत सकती जो हर लहासला जवाब हो कश्मीर के लिए कल की सीटे रिजर्व हो गई है वहां तुमारे रास्ते में एक छोटी सी रुकावट है और वो है सोहनलाल के मैनेजर की लड़की तुम सुन रही हो ना आप रुकावट की बात कर रहे थे ना आपके होते हुए कोई भी रुकावट मेरा रास्ता नहीं रोक सकती गुट राजपाल जवान है और जवानी में दिल बहतावा पानी होता है जिसका रुक जिधर चाहो बदल लो तुम राजपाल के दिल और दिमाग पर बिजली की तरह गिरो उसे सोचने समझना का मौका न दो जाद रखो हमारी जीत इसी में है कि वो तुम से शादी कर ले त मुझगर की बहु बन जाओ और इस खांदान की इज़त कहला हो उसी दिन से हमारे इंतकाम शुरू होगा उस दिन के लिए मैं भी बेचैन हूँ लेकिन इतना ख्याल रखना राजपाल काफी खूबसूरत जवान है लड़कियां उससे मिलने के लिए बेचैन होती है लड़का मासुम नज़र आता है ना लेकिन फिर भी वह हमारा दुश्मन है हाँ जारेलाद लेका अगर तुम चाहो तो राजपाल का ये ठट्टु पर बैठा वर टट्टू ते को पहले क्या सरकस करना जाता है इस बैर के खेले हमारी काफी मलद कर सकता है हुँ हमारे राजपाल में एक रोकावट है मां के लाज जो मूँ फाल के बियर की रहा है अब देखो रोज की तरह लोड़कने वाला ये शक्कर में है कि राजपाल इसकी बेटी से शारी कर ले इससे अपनी दुलहन बना ले और ये भी सोच रहे कि खूबसूरती में मैं क्या कम हूँ ये देखो लेकिन अफसोस है कि बैचारी के सबने पूरे नहीं होंगे लेटा हमारा मकसद इंतकाम और जब तक तुम प्यार चता कर राजपाल से शादी न कर लो हम काम्यार नहीं हो सकेंगे कर दो, इंतकाम राजपाल से शादे नहीं हो राजपाल मैं अव्यार क्यार आई प्यार क्यार्वा राजपाल गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भे मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ आजा मिलते मातने हो क्या खुश्या क्या हूँ आजा मिलते बात ले हो क्या खुशिया क्या तनहा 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 ये का जहर पे क्यों हम तू मेरे जीवन का पंची मैं तेरी परवाज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ हुआ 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 है हुआ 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 है मारे उमर का ऐसा जीते जीना मांगे जुदाएं आज मिले जो हाँ तू मेरी सासों का मालिक, मैं तेरी दम साज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा, मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ आप उसने शाट देख लिया, आँ तुमाज दर देख रहा तुमार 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 तरा पाराए रिता, बया साथ, आप यास बया सी गीत लग्या ये जीप आपकी है बहुत अच्छा गाती हैं आप मैं समझा ये आवाज किसी इंसान की नहीं हो सकती है तो किसकी हो सकती है किसी फरिष्टे की मैंने सोचा इन हसीन बादियों में सायर करने के लिए आसमान से कोई हूर उतराई है सच पूछिए तो आप भी किसी हूर से कम नहीं आप एक काफी खुबसूरत जवान है क्या ख्याल है आपका यकीन मानिये लड़कियों के मामले में काफी खुश्खिस मत रहा हूं लेकिन आज तक किसी हूर से वास्ता नहीं पड़ा अच्छा हुआ वास्ते निभाने मुश्किल हो जाती है मुझे नीचे तक छोड़ दीजेगा हाँ जरूर आप इतनी सुबह अकेलिया ही है आप जो है जीप नहीं चलाईगा सामने देखकर चलाईए कहीं आप साथ हैं ना उतको सुदूर है अजनभियों पर विश्वास नहीं किया करते हैं तिल कर बैठा है ओ चीप रोकिये मगर क्यों आपका दिल तो बड़ी तेजी से धड़क रहा है कमजोर दिल वालों के साथ बैठना अच्छा नहीं कहा रहती हैं दिल की धड़कनों में फिर कब बिलेते हैं जहां आप चाहें कब जब आप याद करें अरे चल अरे चल मेरी बेगम मेरी लेला मेरी परी मेरी हूर घोडी भी मेरे साथ चलने को तयार नहीं मालम होता है और अजात को ही मुस्तन अफरत है ए घोडी खाली है बिलकुल खाली घोडी एगदब खाली है यह स्वीट लिटल फूल थैंक्यू आइए पदारिये गटिये दूसरी घोडी कहा है दूसरी घोडी आपको इस वक्त दूसरी घोडी के क्या जरूरत दूसरी घोडी मेरी फ्रेंड के लिए चाहिए इटिएट ए भाइ, राज प्यारे गए मारे प्यारे, आज मैं बहुत कुछ हूँ समच गया, समच गया बास के पंजे में नई चड़ीया फिर आई कौन है वो? कोई है, कोई है पहली हूं लगात है बिलकुल पहली जवान है उसे देखकर जवानी भी शर्मा जाए उसने तो मैं जरूर ठपड़ बारा होगा यही तो डिफरेंस है प्यारे आज मैं जिन्दगी में पहली बार महसूस कर रहा हूं कि मैं यू आर इन लाव बिल्कुल वो मेरी जीप में बैठी मेरे पास यू चिपाँ यहां तो द्रख्ती द्रख्त है यहां तो कोई दिखाई नहीं देता तुमने उसे यही छोड़ा था क्या इसी पुल पर लेकिन मुझ ठीक है सी क्यो आज के पर थे वो गया बादलों से उतरी थी तुमने उसे पैदल चलते देखा था क्या बादलों में देखो वो थी तो लड़की ना इसमें डरने की क्या बात है मैं खुद इंक्वारी करके आता हूँ मजसे बचके जाएगी कहा अरे बचाव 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 वो लड़की नहीं है वो क्या है वो क्या है आपकी सास कुछ खुल रही है आपके लिए कितनी दूर से भाग कर आ रहा हूँ मेरे लिए? हाँ अभी अभी आप उस पहाड़ी पर थी और अभी पहाड़ी पर? आप होश में तो हैं? शायद नहीं आप हर जगा मुझे नजर आती हैं शायद आपकी आँखे आपको धोखा दे रही है आँखें धोखा दे सकती है लेकिन दिल नहीं क्या फिर तेजी से धड़कने लगा? इतनी जलती इतनी खरीब आ जाएंगे मैं सोच भी नहीं सकता था बिजली जब गिरती है तो सूचने का मौका नहीं देती वादर अगर बिजली को पहले से निकलने ना दे तो आज शायम को आप क्या कर रही है? आपकी क्या फर्माइश है? छेलों की सार को चले? सोचेंगे मचली जब काटे पर लग जाये रस्ती धीली छोनी परती है मेरा खाल है राजपाल को आज अंतजार करने पर उसे इस बात का ऐसा दलाना जरूरी है तुम्हें पाना इसना असान नहीं अरे भाई आजाएगी चलाओ है पेशेंस जल्दी करो जैंक्या देखा डैडी वो जान बुझकर मुझसे दूर भागता है जरूर कुछ गाल में काला है रोना काम है बच्चों का बीटिया मुआ ऐसा चक्कर चलाओंगा जितना काला है ना अब सुपएध हो जाएगा आप बैटो शिकारे में संबल आप शाबाज बैटो आप चालो भाई आई ये कुछ बात हुई अभे ओ मुखबत के मरीज उसे ना आना था न वो आई जी उस स्कूर को तो समाल जब बंबई से तिरे लिए आई है वो देख वो और उसका बाप शैद हमें ही ढून रहे है अव बैटा राजू अरे भई कहा आई है वीशिकरवाला अरे आप चल्दी करो जल्दी करो वहराँ तुम तेशना जी अतनी बेटी तेरे सर पे बाज नहीं तो पुता है पर पास में आगे आगया तुम तो तेश्चलाओ अरब शेह अरब शेह आइए. अच्छा वाब गिर गये, कफ्ड़े सारी धीले हो गये, मैं मिल गई, मता घया, मिल गई, मेरी मंकी हो रानी मिल गई. मेरी मंकी रानी मिल गई. मुं मुं मेन Town 같습니다. सभ्साया आप कहां से आइगे, कहां ठेरी इं? हाउस बोट में या मोटर बोट में यहां कब तक रहेंगी आपके साथ कौन है आप अकेली है या अपनी आया को भी लाई है वापस कब जाएंगी इसलिक जल्ली क्या है सांस तो लीजिए मैंने सोचा एक ही सांस में पूछ लूँ सांस क्या भरोसा कब रुख जाए मेरा नाम सबर का फल हमेशा मीठा होता है मेरी किसमत का फल मीठा है मैं जानता हूं आपड़े वो है आप नहीं तुम तुम हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए तुम हमारे लिए थिर जबाने का क्या है हमारा नहों आपके प्यार का जो मिले आसरा तुर कुदा का विदे शक सहारा नहों हम तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए! तुम्ही हो दिल में, तुम्ही हो मेरी निगाहों में, नार आएगा अब कोई मेरी राहों में करू ना आर्जू, करू ना आर्जू मरने के बाद जन्नत की, अगर यह जिन्द की गुजरे तुम्हारी बाहों में, तुम्हारी बाहों में प्यार के चांद से रात रोशन रहे फिर कोई आसमा पे सिताना न हो हम तुमारे लिए तुम हमारे लिए हमारे लिए लुक्तम अघ्रिश्या थे आसमा जाद से तुम्स, फिर करक्तालि तुम्स. क्रति लिए तुम्स. मुझे तक्रतर से तुम्स. अधिसान भॉर्सुम्स. पूछ दही है जमन के फूलों से ये कौन आया के तुम सब हो सर जुकाए हुए सोच में फूल है हम अगर चल दिये सोच में फूल है हम अगर चल दिये फिर जमन में कभी ये नजारा नहो हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए फिर जमाने का क्या है हमारा नहो आपकी प्याने का यो मिली आसना फिर कुदार का विजे शक सहादा नहो हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए प्रोड़ मिली खार्शितक वुक कर रे अस्मारे ऊतुम है अलो रिटा, हलो अंकल ऑंकल ये MR. राजपाल है हह अहा, अär, वर्डू दू वर्यॉ différents थैंक you आप यह रहते हैं जी नहीं मैं कश्मीर हर साल चुट्टियों के लिए आता हूँ इसका मतलब है कश्मीर से पुकाफे दिल्चसपी है ऐसी कोई बात नहीं जी चाहता है मैं हर साल योरोप जाओं सारी दुनिया घूमाओं लेकिन लेकिन? मेरे डैड़ी मुझे हिंदुस्तान से बाहर नहीं जाने देते वो मुझे इतने प्यार करते हैं मुझे उनकी बात माननी ही पड़ती है ऐसी ऐसी वैसे कश्मीर उनके ख्याल में दुनिया की सबसे इच्छी जगे है आपको नहीं लगते है देर असल बात ये है इसी साल कश्मीर मुझे बात पसंदा आया इस साल क्यों? कोई आसबात है यहार मतलब है मुझे कुछ काम याद आगे मैं चलता हूँ नमस्ते बाई लड़का वाके मासूम और शरीफ है लेकिन क्या किया जाए इसका बाप भी ऐसे था रिटा मेरा सबसे गहरा दोस्त ऐसा दोस्त जिसके लिए मैंने जेल जाना तक गवारा किया था जेल? हाँ रिटा आसब 20 साल पहले की बात है हम और सोहनलाल बिजनेस पार्टर थे एक दिन हमारा जार्ज रंग उनपोर्ट पर लगने ही वाला था तो पुरी तरह से पकड़े के सोहनलाल वो देखो पुरीश मोट पिछा रही है मेरे ख्याल में सारा माल पानी में भैंग तो क्या कह रहा है उस सारी जिंदेगी भर्की कमाई है या कुछ ऐसा सोचो कि माल भी बच्चा है और हम भी बच्चा है लेकिन वरना हम दूनों रंग उजल में सारी संदेगे सर्द रहें गवाँआर हमारे बच्चे हिं दूस्तान में तो फिर किया क्या जाए हम दोनों मेंसे एक को तो हिंदूस्तान पहुंचना चाहिए तुम तो जानती हो हिरलाग, मैं अपने चचा की सारी जयदाद का अकेला हकदार हूँ अगर मैं किसी तरह हिंदुस्तान पहुंच किया, तो मैं तुम्हारे बीवे बच्चे की में देख भाल कर सकूँगा और अपने बच्चे की भी पुसूर तो मैं ने किया है, यह कैसे हो सकता है मैं तुम्हें काम करो, तुम किस तरह यहां से निकल जाओ सिर्फ मेरी बीवे बच्चे का ख्याल लगता मैं तुमसे वादा करता हूँ तो जाओ अगर मैं हिंदुस्तान पहुंच किया तो मैं तुम्हारे बीवे बच्चे की पूरी तरह से देख भाल करो मैं समस्ता हूँ मैं तुम्हारे जुर्म अपरे सरफ ले लेता हूँ तो फिर मैं जाओ जेल काटने के बाद जब मैं हिंदुस्तान वापस आया तुमने मुझे हमेशा छुट बोला है हमेशा धोका दिया है मुझे अगर कल तक हुंडी की पेमिंट न होई तो मुझे एक्श पीरा लाल तुम बर्मा से कब आये अब या समानलाल जहाद सुतर के सीधा तुम्हारे पास आ रहा हूँ कैसे हो बड़ी शांदार कोठी बना ली अब तो बहुत खोशी हुई तुमसे मिलकर मैं कुछ बिसनस की बातों में मस्रूफ हूँ तुम बाहर बैठो गए मैं तुमसे बाद में मिल लूँगा मैं सिर्व इतना पूछना चाहता हूँ कि मेरी भीवी कैसी है मेरी बच्ची कैसी है मैं इन से निपट लू तुम बैठोगा किसी को मेरे साथ भेज़ दो मैं घर चला जाओ क्या बात मुझे मालूम नहीं कि तुमारे बाल बच्चे कहा है क्या मतलूम मालूम नहीं दरहसर मैं कुछ इतना कि मेरी बीवी और बच्ची को बहुत की कई दफा कोशिश की लेकिन आखिर मुझे भी तो पचासों काम है पचासों उल्जन है उल्जन नहीं सोहन लाल रुपए कमाने के लालच में तुम भूल गए कि तुमने मुझे वादत तुम मैं सान फरामशो अब तुम कमी नहीं है अब तुम आगाए हो जो अपने बाल बच्चों को ढूंड़ और अगर दोचासों की जुरूत है तो यह लो मैं ढूनू और तुम समस्तों के इन दोचासों रुपए मैं तुमुझे वो खोई हुई जो मैंने तुम्हारे लिए खो दिये तुम्हारे लिए बर्बाद कर दिये सोहनलाल किटा मैं मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि सोहनलाल मेरे साथ ऐसा सुलूक करेगा उसी वक्त मैंने फैसला कर लिया चाहे मैं खुद बर्बाद हो दाऊ सुहलाल से बतला लेकर ही रहुगा बसरिटा कई तुम्हारे कदम न डगमका जाए आप तो अपने घर की सिजावत में लगे हुएं और मेरा घर बिल्कुल सूना हो जाने वाला है पांकेलाल लड़की को बाप का घर एक न एक दिन छोड़ना ही पड़ता है रसी दिरा धिली करो अजी रसी तुम्हाने बहुत धिली रकी थी राज नहीं पकड़ी अब इन्दुमा क्या होगा अजी बाप हो तुम्हारे बैटी ने तुम्हारे कुछ नहीं बताया किसी बंगे। झाए पीफे पार्टी है क्योगी तिनि तो यहुँ नहीं जुँड खार दो सन्ध्यू टिर्म लगता शर्ट नहीं टौट लाट्टी बंगे। नहीं पार्टी बंगे। अब ट्यूण। स्वेश्णू है व्लुव Oh Jennifer, how are you? Oh gosh, you're looking beautiful, terrific I must say Oh, what a dress meadress मुटतों से मेर खाइस्टी कि अगर में बहु है लेकिन बहु इतनी सुंदर होगी जिसका मुझे गुमान दू नहीं था तु बड़ा खुश्किसमत है बेटे जाओ इसे मेहमानों से मेला Thank you, Dad चल Rita, this is Mr. Kamati Kumar मुबारत Mr. Freddie Mr. Williams Congratulations Thank you, Mrs. Williams Ah sweet Ah sweet, Rebecca मेरे दिल का पंची फिर जैचे का बता कब तर नहीं बहु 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 जिराज बहु के से गेंगी कश्मीर से तेरे का था अजी साहब जब कश्मीर जाने वाले हवाई जादों की फ्लाइट कैंसल हो जाती है वहाँ के मौसम पर कोई ठीका आना नहीं है तो फिर वहाँ पर की हुई मेल मुलाकात के चक्तर का पला क्या भरोशा? मेरे सेड जी सेड जी पार्टी वड़ी जोड़दार हो रही है ऐसा लगता है जैसे इस लड़की को कहीं देखा है पैषानी सूरत दिखती है लड़की अच्छी है अरे अच्छी क्या बहुत अच्छी है बस एक ही है कि वावा मैं कहता हूँ जवाब नहीं से लड़की का बांके ये गुहार लाए हूँ राज ये मेरी तरफ से अपनी मंगीतर को दे दो ये डैडी की तरफ से तौफा है अर्फ जया करा शच्छी कड्स BABULLESS बनी को इच्छी नहीं की? तो क्या यहार उड़का तुम्हारी केम में आगया इंस्पेक्टर साथ मेरे ख्याल में से फुली स्टेशन ने आई गया है नहीं नहीं मैंने कोई चुरी नहीं की सेट जी मुझे तो कश्मीर में ही शक पढ़ गया था आज इस लड़की की पीछे जरूर कोई चक्कर है आज इस हार ने वो चक्कर पूरा कर दिया यह वही लड़की है जो हमारे स्टोर में आज से तीन साल पहले काम की अगभ्ती थी और आपने इसे एक साल के जील भिजबा दिया था और यह धंकी देकर देए थी कि वो जरूर बतला लेगी वो ही लड़की यह राजो यह लड़की जो है शायद मैंने क्या हुआ रीता तुम ऐसे कुम चली आई अच्छा हुआ तुम आ गये यह लो यह क्या जरूरी नहीं कि हर मसाफिर को मन्जिल मिल जाए ओ किराज क्या हो गया तुम्हें किसी ने तुमसे कुछ कहा तुम्हारे डैजी ने तुमसे कुछ नहीं कहा नहीं तो नहीं कहा तो कह देंगे तुम डैडी से गफराती क्यों हो जाने क्यों डर सा लगता है जैसे वो यह शादी नहीं होने देंगे मेरी डैटी ऐसे नहीं है तुम ये वहम अपने दिल से निकाल दो वो कभी इंकार नहीं करेंगे और अगर उन्होंने इंकार कर दिया तुम फिर भी मुझसे शादी करोगे रीता तुम्हें मेरे प्यार पर विश्वास नहीं बाप और बेटे के प्यार के बीच मेरा विश्वास डगमगा गया है इस से पहले कि तुम कोई मजबूरी बताओ वेहतर यही है कि मैं ही तुम्हारे रास्ती से हट जाओ तुम मेरे अम्तिहान ले रही हो मजबूरी का भाना कमजोर इंसान लगाते हैं मैं उन्हें इंसानों में संही हूँ जो हम से फर्बन कर साथ छोड़ दे मैं शादी तुम ही से करूँगा अभी अभी? हाँ हाँ अभी इसी वाकत उस लड़की ने ये देखकर के राज आपका एक लोटा बेटा है सारी जाइदार का अकेला वारिसे बस उसने पी चक्कर चला जो इस चक्कर में तो हमारे खानदान की नाक काटते सेर जी नाक तो उस दिन कटेगी जब वो बहू बन कर यहां आएगी ऐसा कभी नहीं होगा सेरे देखिए होने को तो सब कुछ हो सकता है मैं तो कहता हूँ खैरियत इसी में गुजरी कि अभी तब कुछ हुआ नहीं अगर आप चाहें तो उस लड़की को राशने से हटा लिया जा सकता है इस साफ जाहिर है कि उस लड़की को आपके बेटे की परवा नहीं रुपाय की जरूरत है आपको रुपाय की परवा नहीं अपने बेटे की जरूरत है बस चक्तर तो यू चल जाएगा मा तेरी चिता के सामने खड़े होकर मैंने कसम खाई थी कि तेरी मौत का बदला जरूर लूगी आज मैंने उस रास्ते पर अपना पहला कदम उठाया है सोहनलाल के बेटे से शादी कर ली है उसने बेटी से माँ छिनी थी मैं बाप से बेटा छिन लूगी सेट सोहनलाल आपसे मिलना चाहते हैं सेट सोहनलाल मैंकम सेट जी मुझे आपकी बाई कसा था मैं जानती थी आप मुझे आशिवाद देने जुरूर आएगे अगर मुझे पहले मालूम हो जाता के तुम वही लड़की हो जो मेरे हाँ नौकर थी तुम्हें मंगनी कभी न होने देता मंगनी तो हो चुकी सेट जी ये शादी नहीं होगी तुम बंबई चोड़ दोगी और फिर कभी मेरे बेटे का मून ही देखो शायद आप समझते हैं मैं अभी तक आपके स्टोर की नौकर हूँ नौकर नहीं तो क्या हुआ हर एक शक्स की एक कीमत होती है जिस पे वो बिक जाता है आज मैं भी तुमसे एक सौदा करने आया है लेकिन मैं सौदा करने के मूड में नहीं मैं एक इंसान हूँ सेट जी दुकान नहीं लेकिन आपका भी कोई कुसूर नहीं आपने जिंदगी में सिर्फ दुकाने देखी हैं इंसान नहीं देखे पचास हजार का चेक लिख दू पचास हजार आप मुझसे ले जाएए एक लक दो लक तीन लक चार लक ये लग और आप मेरे बेटे की सुरत का भी मत देखना कितनी अजीब बात है जब मैं मासू उम और बेगुनाह थी तो मेरी बीमार मा के लिए चासर रुपे का इडवांस न दे सके थी और आप जबकि मेरे माथे पे जेल जाने का कलंक लग चुका है आप मुझे चार लाख दे रहे हैं ये मेरे जेल जाने का इनाम है या मेरे मा के मौत की किमत आप जा सकते हैं तो तुम चाहते हैं कि मैं राज को सब कुछ बता दू आप के तक खिल्फ करेंगी मैं उसे खुद बता दूंगी कि चोरी के जर्म में एक साल जेल काती है तुम उसे कुछ नी बता हूँ राज मेरा कलोता बेटा है आज तक मैंने उसकी कोई बात नहीं डाली मैं जानता हूँ कि वो तुमें चाहता है अगर उसे तुम्हारी असलियत का पता चल गया तो उसके दिल पे क्या गुज़एगी हलो रीटा डैडी आप यहां मैं तो समझा आप गॉल्फ खेलने गए होगे राज तुम ने अपने डैडी को अभी ताख खुश ख़बरी नहीं सुनाई कल रात में घर देर से पच्चा और आप सुवाज़दी निकल आए डैडी कल रात हम दोनों में शादी कर लिए क्या मैंने सेट सोहनलाल के बेटे राजपाल से शादी कर लिए शादी ओ फिकर मत कीजिए मुझे आपकी इज़त का पूरा ख्याल है शाम के सब अख़वारों में हम दोनों की तस्वीरें चप जाएंगे तुज्जाल यहां तक पहुंच चुका है यह इसकी खतरनाक चाल है बेटा इसे कह दो कि तुमने इसे शादी नहीं की यह सब जूट है बेटेरी यह सब सच है यह सच नहीं है मेरा बेटा एक चोर से चादी नहीं कर सकता मेरी बहु की माते पे हीरों का ताज होगा चिर की सदा का धबन है हाँ बेटा यह इसका असली रूप नहीं जो तुम देख रहे हो यह मुझरिम है इसने एक साल सजा काटी यह जूट है यह सब जूट है रीटा कहता हूं के सब जूट है यह सच है मैं कहता हूं यह सच नहीं है डैडी आपको थोका हुआ है यह मेरी रीटा है मुझरिम नहीं अदालत में मेरा जुर्म साबित कर दिया गया था नहीं यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता देखा, कितना दुख पहुचाया है तुमने इसे दिल तोड़ दिया उसका खबराये नहीं सेट जी यह किसी खरीब का दिल नहीं जो एक बार तूटने पर हमेशा से सकता रहेगा अमीर आदमी के सीने में दिल नाम की कोई चीज नहीं होती अगर आपके पहलों में दिल होता सेट सोहनल तो उस दिन मेरे बेगुना हांसों पर पिगल उठता मेरी बेचारगी पर रोटता अगर आपके सीने में दिल होता तो शायद आज मेरी मां जिन्दा होती और शायद आज आज आपको अपने बेटे के दिल तूटने की आवाज ना आती लेकिन उस वक्त आपका वक्त था और आज वक्त मेरा है इस दिन के लिए मैंने तीन साल इंतजार किया है तीन साल तक बदले कि आख को दबाती आया हूँ आखिर आज मैंने आपकी बेटे से शादी कर लिए आज से मेरा इंतकाम शुरू होता है तुमने मुझसे शादी की है क्योंकि तुम मुझसे प्यार करती हूँ मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया तुम जोट बोलती हूँ मेरी तरफ देखो और कहो कि तुम मुझे प्यार नहीं करती मैं तुम से प्यार नहीं करती कोई बत नहीं तुम मेरी बीवी हो तुम मुझे प्यार करने लोगे मैं तुम से कभी प्यार नहीं कर सकती क्योंकि तुम इनके बेटे हो आखिर तुम्हें क्या हो गया बेटा, एक लड़की जो तुम्हें नहीं चाहती, तुम्हें सचाजी करना चाहते हो, जो कभी आवारे खांदान के काबल नहीं बन सकती, तो किसने मुझे ऐसे बनाया है, आप एक शरीफ लड़की को जेल भेजेंगे, और चाहेंगे कि वह फर जो तुमसे क्या हो गया था, आज के बाद तुम एक शरीफ लड़की हो, एक शरीफ बीवी हो, एक शरीफ खांदान की बहुँआ हो, यह नहीं हो सकता, यह तभी हमने खांदान की इंज़त नहीं बन सकती, मैंसे प्यार करता हूं मैंने से शादी की लेकिन यह एक चोर है, कानूं की निगाओए मुझरे में, वा, चोर तुम लोग बनाओ, और मुझरिम का खिताब हमें मिले, इस्ज़त तुम लुटो डाकू हम कहलाए, किसी की बेबसी का मजाग तुम उड़ाओ, और शेयतान हम समझे जाए, नहीं सेट सुहनलाल, मैंने अपनी बेगुनाही था करने के लिए मिन्नते मांगी, मैं रोई थी, चिलाई थी, लेकिन आपने मेरे नाम से मासुम्यत और बेगुनाही का पट्टा उतार कर, उसकी जगए चोर और मुझरिम की तख्ती लगा दी, कानून ने जेल में मुझे एक नमबर दिया था, आज उस तख्ती, उस नमबर उ कभी जेल नहीं गए, मिटा सकते हो पुलीस के रिकार्ड में जहां चोरों की लिस्ट में उसका नाम लिखा हुआ है, फर्स करो, कल तुम्हारी बीवी को पुलीस स्टेशन बलाया जाए, और उसको चोरों की लाइन में शिनाख के लिए खड़ा किया जाए, तो तुम क्या क मगर डैडी, शाम को पाटी के लिए सब को इंवाइट कर चुका हूँ, आपकी दोस्तों को भी, तो क्या हुआ, फोरां कैंसल कर दो, माफी मांग लो सबसे, मगर डैडी मैंने उसे शादी की, बतना से, चोरों की तार, बगार किसी को बताए, चुक कर गुना होता है, शाद मगर मैं उसे पहू मनने के लिए तयाद नहीं हूँ, जब तक मैं जिन्दा हूँ, वो इस घर में नहीं आ सकती, ये मेरा आखनी फैसला है, ठीक है, अगर आपका यही फैसला है, तो हम यह नहीं रहेंगे, वो बतनसीर कहलाते हैं, जिनके सर से मावाग कसाया उट जाता है, लेकिन ऐसे भी बतसीब है, जो मावाग होते कोई बिनका प्यार नहीं पासकते, राख, मैरे लिटी, ये है रीटा का अंकल, मिस्टर ही रलाग, बड़े खुश्वाए रलाग, तुमसे मिलना चाहती है, वो खड़िये, तुम यहां कहें, तुम यहां कहें, तुम यहां कहे बती जी है, दरसल मुझे आपसे पहले मिलना चाहिए था, लड़की बालों में से, लेकिन क्या करो, रुपे कमाने के उल्जन में वक्त ही नहीं मिला, सुना है कि आप रंगून में थे, लेकिन किसी दोस्त ने आपको धोखा दे इसलिए चले आया, याकिन कि जी आपकी अधाया है, तुमें से जानते हैं, बहुत अच्छी आजमी है, मैंने कश्मीर में मिला था, क्यों क्या बात है, यह मेरा पुराना दुश्मन है, नहीं, तैडी, यह तो रीटा के उंकल है, खलात है, साधूशे रीटादी, तैडी, रीटा बहुत अच्छी लड़की है, री यह हार कितने का है, चालिस हाजार का, हीरो का है, सरसंभल के रहना, मुझे हार चुराने के जुर्म में, एक साल जेल भेजा गया था, साधूश, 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 रीटा, यह क्या कर रहे हूँ, इंट्रोडाक्शन दे रहे हूँ, छूट बुला क्या, पूछ लो अपने दैडी से, भगवान के लिए चुप रहे जाओ, चुप? कैसे रहूं चुप के मैने पी ही क्या है? होश अभी तक है बाकी, और जराती दे दे साधी, और जराती और कैसे रहूं चुप के मैने पी ही क्या है? हूँ! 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 मुट्टो की प्यास आज एक जाम बन गई मुट्टो की प्यास आज एक जाम बन गई ये खुशी की शाम शाम में इंतकाम बन गई जो बात हम में तुम में थी वा बाताम बन गई और जरासी देदे सापी और जरासी कैसे रहूं चुप कैसे रहूं चुप कै मैंने पी ही क्या है धोशा भी पैखे बागी और जरासी देदे सापी कैसे रहूं चुप कै मैंने पी ही क्या है पता है तुम को राज क्या है मेरे इस सुरूर का के इस सुरूर में जरा सा रंग है गुरूर का जो मैंने पी तो क्यों नशा उतर गया हुदूर का और जरा सी देदे सापी और जरा सी कैसे रहूं चुप कैसे रहूं चुप के मैंने पी ही क्या है होशा भी तक है बागी और जर्सी देदे सापी और जरा सी ते रहूं चुप के मैंने पी ही क्या होशा भी तक है बागी और जरा सी देदे सापी और जरा सी और जरा सी देदे सापी TucsonWay वालाएं वालाएं Ankaal! मुजी कर लेचली! जो चुरुटा बढ़ जागाड़िए इसाफ्टार ना? किसी को भी शबपनी हुआ कि मैं तुम्हें विस्क्षी में ही वानि मेला को को जड़े रेंजी कर दो जड़े रेंजी तू? यहां क्यों आया हूँ? चले जाओ यहां से शराब का खुमार अब तक बाखी है? यह खुमार अब नहीं उत्रेगा जिन्दे की भर का रोग है शान कुछ भी तुमने किया है उस पर शर्मिन्दा नहीं हो क्या? कोई भी शरीफ पहू कांदान की इज़त को यह रुस्वा नहीं करती इज़त? यह खरीब लोगों की जबान तुमने कहां से सीखी? राजपाल, किसी दौलत मंद, किसी सेट की इज़त कभी रुस्वा नहीं होती इज़त लुटती है एक 200 रुपे महवार कलक की, इज़त पिकती है एक लाचार पे सहारा खरीब लड़की की सेट सुहनलाल की इज़त कैसे रुस्वा हो सकती है? जानती हो, इस फंक्शन में डैडी के सारे दोस्त, शहर के सब बड़े बड़े लोग मौझूत थे डैडी को तो सारी रात नीद नहीं आएगी सच, मुझे खुशी हुई बहुत खुश हो सुनकर कि मेरी वज़े सेट सुहनलाल को सारी रात नीद नहीं आएगी तो मैं नहीं मालूम, मैंने जेल में कितनी रातें चाक चाक कर काटी बदले की भावना च्छी नहीं होती रीता, जो दूसरों को चलाता है, खुद भी उस आग में चल जाता है यह ख्याल दिल से निकाल दो, और मेरे साथ खर चलो, अपने इंतिकान के जोश में तुम फूल रही हो के तुम मेरी बीवी भी हो नहीं राज, मैं सेट सुहनलाल की बहु रीचा हूँ, जिसने एक साल जेल काटी है और यही मैं दुनिया को बताना चाहती हो क्या बताना चाहती हो, तुम एक बेवफा बीवी हो, एक बेहाया बहु हो, समाज और सुसाइटी के नाम पर एक बद्नुमा धबा हो तुम यह चाहती हो जिदर से तुम गुजरो, जिस रास्टे पर तुम चलो, लोग तुम पर उंग्या उठ रहें और कहें हाँ, और कहें कि यह है सेट सोहनलाल की बहु, और जब मैं यह सुनती हो, तो मेरे दिल के किसी कोने में आग उगलता हुआ तुफान धबने लगता है मुझे ऐसा लगता है, जैसे मैंने अपनी भूग से बलगती मा को एक रोटी का टुकड़ा दे दिया हो मुझे महसूस होता है, जैसे मेरी बीमार मा को थोड़ी देर के लिए आराम मिल गया हो जैसे उसकी आत्मा को पल भर के लिए शांती मिल गई हो रीता, मैं तुम्हारे जजबात समझता हूँ, अगर मैं तुमसे महपत करता हूँ क्या यही कुसूर है मेरा कसूर, मैं भी बेकसूर थी राज, मैंने बहुत दुख छेले, बहुत बुरे दिन जेल में काटे और मैं भूल नहीं सकती किसने मुझे वहां भेजा मैं अपने दुख भूल सकती हूँ, राज, लेकिन अपने मा के दुख नहीं भूल सकती तेरी मुहबद भी इन जखमों पर भाहा नहीं रख सकती अब कुछ नहीं हो सकता राज, कुछ नहीं चले जाओ यहां से, और फिर कभी इधर मत आना इन्दू, तुम? नहीं राज, मैं तुम्हें और नहीं पिने दू मैं तुम्हारे प्यार का, तुम्हारी दोस्ती का करजदार हूँ तुम जानती हो, मैं तुमसे प्यार नहीं करता इन्दू, क्यों जानभूज के अपने आपको धोका दे रहे हूँ किसी को अपना बना कर धोका देने से, खुद धोका खालेना अच्छा है हो सकता है, ये धोका कभी हकीकत बन जाए तुम अन्होनी बात सौच रही हो रीता तुम्हे दोका देगी, ये बात कभी तुम्हारे लिए अन्होनी थी, मगर आज ठीक है अगर उसकी यही तमन्न है, तो यही सही चलो चले इसे गाड़ी तक पहुचा दो जी जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जाँ जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जाँ तो ऐ दिल महबत कि पिसमत बना दे तडप और तडप कर अभी जान दे दे यू मरते हैं मर जाने वाले दिखा दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जाँ ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना तेरे लिए उनकी जुलबों के साएं तु बे आस फिर क्यों जिये जा रहा हैं तु बे आस फिर क्यों जिये जा रहा हैं जवानी में ये जिन्दगाने लुटा दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जाँ सितम या करम हुसन वालों के मरजी सितम या करम हुसन वालों के मरजी यही सोच कर कोई शिक्वा न करना सितम गर सलामत रहे हुसन तेरा सितम गर सलामत रहे हुसन तेरा यही उस को मिटने से पहले दुआ दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जाँ तो ऐ जिल मुहबद के पिसमत बना दे तडप और तडप कर अभे जान दे दे यू मरते हैं मरजाने वाले दिखा दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हो जा जो अ युठ कर दो झाल कर दो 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 कर दो! क्या बाद है रिटा किस सोच में हूँ जी कुछ नहीं कोई बार तो जरूर है जिस तरह उदास बैटी हो तब यह तो ठीक है ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ तम जरूर मुझसे कुछ छुपा रही हो आप से? मैं जानता हूँ बात क्या है राज दिन बर तुमारा पीछा करता रहा था और तुम उससे मुझसे मुझसे फेर लेती हो क्या सच मुझसे तुम उससे नफरत करती हो? आपको शुबा है? रिटा औरत के दिल बड़ा कॉमल होता है वो खुद मिट जाती है किसे को मिटा नहीं सकती इसलिए डरता हूँ के किस फाट का डर? डरता हूँ के महबत इंतकाम पर काबू न पा ले यह वक्त बड़ा नाजुक है रिटा तुम्हारी एक कमज़ोर निगा हमारे सारे खेल को चॉपट कर सकती घबराये नहीं वो निगाराज को कभी नहीं मिलेगे सेर जी, मैंने आपका नमक खाया है मैं तो आपके फाइदे की सोचूंगा याद है, रिटा को रास्ते से हटाने के लिए आप चार लाग रुपईया खरच करने के लिए तयार हुए थे मैंने इस सारा इंतजाम एक लाग रुपई में कर लिया है न रहेगा पांस न वजेगी वासरी तुम्हारी सब बातें पांस की तरह खोग लिए तुमसे कुछ नहीं होगा अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा नहीं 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 शेट जी आप जरा जरा से काम के लिए कष्ट करेंगे लानत है मुझ पर एक खुबसूरा चेरे कर तो जमेला है आई रात को ऐसा चक्कर चला देता हूँ कि चेरा खुबसूरत ही नहीं रहेगा तो वास साथ के बारा बज़े तक सब काम ठीक हो जाना चाहिए सने की ये लो एक बज़े की फ्लाइट कर सिंगपुर के टिकट ये पासपूर और ये वहां के बैंक 90 हजार रुपय का ड्राफ्ट और ये है 10 हजार रुपया कैश एटवांस असली है सेट हाँ हाँ सब काम ठीक हो जाना चाहिए खब्राव मत सेट मुझे भी एक पुराना हिसाथ चुकाना है ये लो अगर इसकी धरूर परे तो इससे भी काम देलेना चलेगा स्नेकी का डशा पानी भी नहीं मांगता सेट हमारा केक लाओ है अनुगर इस सलाना फंक्शन के उपर ये केक हमारी तरफ से दोफा पेश किया जाए रीटा देवी ने ऐसे बहुत से केकों की खुबसूरती खराब की होगी ये केक उन सब केकों का इंतकाम देगा जब रीटा देवी के हाथ से छुड़ी इस केक पे चलेगी तो बलून भटेगा और रीटा देवी का चेरा वाह! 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 क्या लग रही हो? ऐसा लगता है कि चौदवी का चान मेकप रूम में मेकप कर रहा है ओफ ओफ बहुर मत कर शोका टाइम हो गया वाह! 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 मेंगाई थरो प्यारी! कौन है वे? ये सारे प्द्रग होना! इस लंगूर का बंकर दो! यह आँखे बहुत खुबसूरत हैं, इन्होंने बहुत कुछ देख लिया, मगर कुछ नहीं देखा, यह होट बहुत खुबसूरत है, बंध होट कितने अच्छे लगते, अगर यह होट खुले, तो इसका मुवी खुल जाएगा, चलिए स्टेज पे, आपके बगार मैं फिल स पे, आपके यगऑा, चलिए करेंता लाएगा, जफ़ले मैं फिल सो इाँवी मैं फिर सोई ऐसा कोई होगा कहां जो समझे जुआ मेरी आपकी मैं फिर सोई ऐसा कोई होगा कहां जो समझे जुआ मेरी आपकी मैं फिर सोई आपकी आपकी बॉल आपकी रात गाते हुए बंग नाते हुए अख बेच जाएगे यू मुस्कुराती हुई, रात गाती हुई, गुन्गुनाती हुई, भीत जाएगी ओ, मुस्कुराती हुई, सुभा का समा, पुछेगा कहा, गए महमा, जो कल थे यहाँ मैं फिल सोई, ऐसा कोई, होगा कहा, जो संधे जुआ, मेरी आखंगी, मैं फिल सोई पुपस्देस, में प्रहा का समाय, जो एक वा यहाँ जुएस, ऑटनुएछाम, हुआजम् माटर भीत! मैं पुपस्यर्चा, पुपस्पा इजुए का समाय, तेल सोई, हुआएष्भा गग थे टूएब हैं, बुएधा, एक फृब्ससाइब आज थंके गजर दे रहा है खबर कोन जाने इधर आई ना सहर किसको पता जिन्ददी है क्या तूट ही गया सासी तूठा मैं फिर सोई ऐसा कोई होगा कहां जो समझे दुआ मेरी आखों की मैं फिर सोई तूब होगा तूब कि वेर चब है तूब्के ना सब्सके तूप सब्सके तूबदें प्रेट फीरा लाल जी, इस शुब घड़ी में अब देर मत की थी, जीता के हाथ से केप कटवा के, सुब का मूम ही था की थी जीता ऩुब में अब की थी, जीता के! रिटा देवी, केक काथिये, मत काथिये केक, केक काथना पड़े, मत काथो, केक काथना ही पड़ेगा अजैजने के सब रास हो श्या, तुम रिटार को समहालो, मलगा तुम जी जाता है स vector गिर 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 गिर, गिर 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 गिर! सुड एजे बु़ो你 Risen कारना Ambrill तो तो जो तो जो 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 इगा उराई पाच्चो! श्रहए अबरदान आगे बंदी कोश्मत करना रुक जो बन्ना गळी सो रागे टूँड़ दोग़ो जोटना तो परणी ही लिला कर लोग आप जोग़ो जे लिला कर दोग़ोगोगगव। थाया! कि आसा मार्कै! वाया! फिरो! कि बाते! कि बाते!! पाची मा! पाची मा! हुआ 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 हुflows वाट को हुआ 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 हो हुआ हुआ Niagara अब तो उसने के कट डंग से नहीं बच सकती, जिस हुसन पे तुई तराती थी, जिस चेहरे पे तुझे ना सकती, ना ये हुसन रहेगा, ना ये चेहरा रहेगा तब मता किरोण तुझे लिए, अा भुझे लूझे, ये घर हुसन वहा आ है। राइथ हुसति अल थे ना सकता है। गिष्टार कर लो एक यह तो मैं भी समझता हूं सेर्ट जी के राज बेकसूर है लेकिन अगर वो कुछ बताएगा नहीं तो मैं क्या कर सकता हूं उसका कॉपरेट करना बहुत जरूरी है यह तुम क्या कर रहे हो बेटा किसी का खून अपने सर ले रहे हो अगर तुमें कुछ हो गया तो नहीं नहीं बेटा तुमनें सच्च यूने कह रहे थे कह दोने कि खून तुमने नहीं किया अग्यों मैंने ही क्या डेडी तुम जूट कहते हो तुम जान बुश कर मुझे मैं जान बुश कर ये खुन अपने सर पर ले रहा हूँ क्योंकि मैं समझता हूँ कि एक बाप की दौलत में ही बेटे का हिसा नहीं होता बलके बाप के हर अच्छे और बुरे करमें भी उसका हिसा होता है हमेरीता का बहुत बड़ा खर्चुकान है अगर मेरी जान जाने से हमारी भूल सवर सकती है अगर मेरे फांसी पर चड़ जाने से हमारे गुनाहों का बोज हलका हो सकता है अगर मेरी महुत सरीता को एक नई जंदगी मिल सकती है तो मेरा मर जाने है अच्छा है मिस्टर राजपाल पुलिस की रिपोर्ट के मताबक तुमने अकबाल किया है कि 14 दिसंबर की रात को 12 बचकर 25 मिनिट पर कैसी नोड़ जिप शियाना में सनेकी नाम के एक आदमी पर तुमने गुली चलाए जिसकी वज़े से मौका वारदात पर ही उसकी मौत हो गए अदालत ये जानना चाहती है कि ये बयान तुमने किसी मज़़ूरी या दबाव से तो नहीं दिया जी नहीं मैंने ये बयान अपनी मर्जी से और अपने होश अहवास में दिया है और मैं इतरार करता हूँ उस आदमी पर गोली मैंने चलाई है ये जूट है मीलाड बेले स्ट्रिक्ट एक्सपर्ट की रिपोरट के मुताबएक जिस रिवालवर से गोली चली उस पर मुखतले फाथों के निशान जिस पर कुछ हैं रिटा देवी के हाथों के जिसे राजपाल ने अपने हाथों से मिठाने की कोशिश की साह जाहरा मिलार बुली चलने के बाद रिवानवर चीनी गई सिरफ इस लिए के गातिष मुझे अपने इसर पर लिए दे फार्यो यह गलत है में किसी का जुर्म अपने सर पर नहीं ले रहा हूं मैं कातिल हूँ, एक बार नहीं, पचास बार नहीं, सु बार कहूँगा के मैं कातिल हूँ और मेरे सिवा कोई नहीं, इसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए ये जूट है, बिलकुल जूट है घूली मैंने चलाई थी, कातिल मैं हूँ आपको जो कुछ कहना है विटनिस बख्ष ने आखे कहिए बैठ जा लिटा उंकल छोड़ देजे मझे तुम बैठ जा लिटा Your Honor, मैं राजपाल की बीवी हूँ मैंने राज से शादी की इसलिए नहीं कि मैं उसे प्यार करती थी इसलिए कि मैं उस खांदान कि इजद नी लाम करना चाहती थी जिसने कभी मेरी इजद कामसाक उड़ाया था मैंने राज से प्यार चताया क्योंकि मैं उसके डैड़ी से बदला ले लेना चाहती थी लेकिन मा लॉर्ड, राज सच मुझे प्यार करता था उसने अपने डैडी के मर्जी के खिलाफ मुझसे शादी की मेरे लिए अपने खांदान के नाम इज़त शोहरत तकी परवाना की राज आज भी मुझसे प्यार करता है और यही वज़ा है कि वो जान बूच कर मेरा जुर्म अपने सर ले रहा है अर्षे थे हैं कि गोली मैंने चलाई थे कातिल मैं हूँ राज बेकुसूर है बिलकुल बेकुसूर है बिलकुल जूट प्रिचा बस बना मत करो अधाला से खदू जो कुछ तुमने कहा गलत है नहीं अपके वो बेगुना है प्यसेव है प्यसेव है सुहनलाल हमारा दुष्मन है और राजपाल भी हमारा दुष्मन को कि इसका बेटा है नहीं आपको सिर्फ राज है मेरा राज है Mr. Mayor Your Honor रीता राजपाल की पत्नी है पती पत्नी में जजबाती रिष्टा होता है मगर कानून जजबात पर नहीं वाकियात की रोशने में इनसाफ करता है इसलिए नीटा देवी के बेजानात को कोई अहमियत नहीं दी जा सकोई Why it is noted? Case is adjourned for the day राज के वगेर वो घर घर नहीं रहा एक अजीब सननाटा है वहाँ दीवारें में जैसे पूछ रही हो कि राज कहा है कहा छोड़ाए हो से तुम नहीं जानती बेटर राज इतना से था जब उसकी मा मर गए थी मैंने आज तक उसे मा की कमी मासस होने नहीं थी उसने जो मांगा जो जा लाकर दिया उसके हर्से पूरी की लेकिन मुझे मालूफ होता कि वो मेरी एक ना की मुझे इतनी बड़ी सदा देगा तो मैं उसकी ये जब भी बूरी कर देता माफी मांग देता तुम से एक अर्मान था राज की शादी हो अहुआ देगा सुने घर में बहारा जाए बबकिसमती मेरे घर में लक्षमी आई और मैंने उसे ठुकरा दिया तुम देवी हो बेटा जो मेरे गुनापाफ कर दिये तुमे लेकिन भगवान इस गुनागा को सदा दे रहा है मैंने तुम से तुम्हारी मा को चींग लिए आज वो मुझ से मेरा बेटा चींग रहा है ऐसा लगता है कि आज में अपना सब कुछ रुटा रहा है नमालू देल क्यों कहता है कि राज हमसे हमेशे के लिए रूट किया है अब वो कभी वाकुस नहीं आएगा चलो बेटा तुम हमारे घर की बहु की चलो अपना घर संबाल लो माफ कर तो इसको लागार को तुम भारे कद्वों से घर में रोशनी आजाएगी बेटा हो सकता है भगवान हमारी सुन्ट और आज हमें वापस मिल जाएगा ये मेरी मावर तुम यहां बैठो मेरी अवादा ये लाल से तुम ये लाल से तुम ये लाल से तुम तुम वापस तुम प्रूट आज आज देखो ना, तुम्हें बचाने के लिए दोस्ती के खातिर मैंने अपनी जवानी जेल में खोदी और जब वापस आया, तो किस खूबी से तुमने दोस्ती निबाए थी, यारा है कुछ? ये मुझे शर्मिन्दा करने का बादा। शर्मिन्दा, शर्म और भरोसे से तुम्हार क्या बादा, आज भी तुम यहान आया हो अपनी घर्ष में तुम जानते हो कि तुम्हारा बेटा बेकुसूर है, ये भी समझते हो कि शायद खूणी का पता मुझे होगा अब ये भी जान जाओगे, कि अगर मैंने तुम्हारे साथ दोस्ती नभाई थी, तो दुश्मनी भी निरा सकता हूँ, सौनलाल मुझे इससे ही दिन का इंतजार था मुझे यकीन था कि एक नए एक दिन वक्त तुमें घर्कर मेरे पास ले आएगा और अब जब तक तुम्हारा बेटा, तुम्हारा इक लाता बेटा फास ही बरना चर जाए, तब तक मेरा इंतकान पूरा नहीं होगा चलिए रख देखो हिरला, मैं अपने किसी मतलब के लिए नहीं आया यहाँ, नहीं अपने बेटी की जिन्दगी की भीक मांगने आया, पिसमत ने एक अजीब खेल खेला है, हम तोनों के साथ, आज मुझे मालूम हुआ, कि तकदीर और दोस्ती में कितना गहरा तलुक है, अब ये जरू अब तक कैसे भूल गया थी, कि मेरी भी एक बच्ची थी, जिसकी देखबाल की जिम्मेदारी तुमने खुझ अपने उपर ली थी, दोस्ती की खातिर, कम असकम ये हाथ उसके सर पर तो रख सकते थे, मेरी बीवी और बच्ची को ठोकरे खाने से तो बचा सकते थे, आज कर बोलो, इसका जवाब है तुम्हारे पास, हाँ है, इसलिए तुम्हे आया हूँ तुम्हारे पास, यही खेल तो खेला है तक दीन है हमारे थाथ, मैंने हमेशा तुमसे कुछ ना कुछ चीना, आज भी अंजाने में तुमारी बेटी चीन ले जाता, आगर उसके हाथ में ये जिसे लड़के को देखा तुम्हे, कौन लड़की, जो ये तस्वीर लेकर आया थी, ये तो मेरे पास थी, क्या मतलब, ये तुम्हारे पास कैस है, ये तो बच्पन से ही मेरे पास है, मेरी और मेरी माँ की तस्वीर, ये तुम्हारी माँ, हाँ, एक इन बात क्या है, बात ये है कि चिसम इतने दुनों से ढूर रहा था वो, वो तुम हो, तुम, मेरी बेटी, मेरी बेटी, मेरी, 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 उनने इस चौनसेट के रात एरपोर्ट से जो समगलर पुलिस के हाथों से भाग निकला था वो मैं हूँ मैं इस जूम के अकरार करता हूँ और ये भी अकरार करता हूँ कि स्नेकी पर गोली मैंने चलाई जिस रिवाल्वर्ट से स्नेकी का खुन हुआ उसके गोले पर सिर्फ मेरी मुल्यों के निशान है अपनी सफाए में सिर्व इतना कहना चाहता हूँ कि अगर मैं उस वसक गोली न चलाता तो रिटा की जान खत्रे में थी मैंने एक मासून जान बचाने के खातिक गोली चलाई अगर अगर अगरालत मुझे सजा का ख़तार समझती है तो मैं सजा भूगदने के लिए टेयार हूँ मुकद्बे की नौईयत और हालाच की रोशनी में अगरालत हिरालाल को स्नेकी के गतल के जर्म से बाइज्वत बरी करती है मगर हीरेस्मगल करने के जर्म में एक साल पैद बामुशक्कत और भीसाधार जर्मान के स्जा दैती है जर्माना अदा लगाने की सूरत में लुगद की मियाद दो साल होगी तो रोफिक कमै hand आक रगली पती का प्यार चाहिए राज, दुनिया में मेरा जो कुछ है, मैं तुम्हें सौंप रहा हूँ इसमें जो कुछ किया, उसका जिम्मेदार मैं हूँ उस जगत मुझे माफ करना मुझे शर्मिन दना कीजिए राणलाल ही राणल, मैंने तुम्हें बहुत तक्लिफ दी, मुझे माफ करना जहाँ 20 साल दोस्ती की नजर की है, वहाँ एक साल और से ही अब हम सिर्फ दोस्ती नहीं, रिष्टदार भी है यह तुम्हें नहीं मानता सौंप जब तक तुम्हारे गर एक बच्चा नहीं होता जो तुम्हें दादा के और मुझे नाना के पत्तकम रिष्टदार नहीं हुए है कर दोस्ती की नहीं हुए है